देखिए दोस्तों, इतना छोटा सा स्क्रीन होने के बावजूद भी इसके अंदर जो पिक्चर क्वालिटी है बहुत ही ज़बरदस्त आपको देखने को मिल रहा है। मैं
Dipelectronics LAB में स्वागत है दोस्तों। आज मेरे पास एक अनोखा डिवाइस आया है जो कि चोरी का सामान है और मैं इस टाइप का चीज़ को रिपेयर करने में बहुत ही उत्सुक रहता हूँ, क्योंकि इस टाइप का चीज़ को रिपेयरिंग करने के बाद ज़्यादा पैसा मिलता है,
पैसा ही पैसा होगा।
क्योंकि ये यूनिक प्रोडक्ट है, ये सब कुछ सभी लोग हाथ नहीं लगाता है। इसके अंदर ज़्यादातर एसएमडी कंपोनेंट्स के ज़रिए इसका सर्किट बने होते हैं, इसलिए जब भी कोई यूनिक प्रोडक्ट आते हैं तो ज़्यादातर मेरे पास ही रिपेयरिंग करने के लिए आते हैं। आसपास के जो भी मार्केट में है वो टेक्नीशियन हो या कस्टमर, हमारे पास ही इस टाइप का यूनिक चीज़ को चालू करने के लिए और रिपेयरिंग करने के लिए आते हैं। तो आज मेरे पास फुल एचडी का मीडिया प्लेयर है जो कि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ display है और इसका एक वायर आप देख रहे होंगे। तो आज सिर्फ और सिर्फ एक वायर है। तो कस्टमर मेरे को आके बताया कि किसी भी करके इसको चालू करके देना है। तो हम इसको चालू कैसे करेंगे वो आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जब भी आप कोई यूनिक चीज़ को रिपेयर करोगे तो उसको रिपेयर करने में इंटरेस्ट तो लगता ही है, लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। हमने इस टाइप का डिवाइस आज तक एक भी रिपेयर नहीं करा हूँ और उसको चालू नहीं करा हूँ। हालांकि कस्टमर का जो कहना है कि ये बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है, लेकिन हमें इसको कस्टमर को चालू करके देना है। और इस वीडियो के शुरुआत में मैं आप लोगों को एक चीज़ बताया कि ये चोरी का सामान है। तो चोरी का सामान आप जब भी चालू करके देते हो कस्टमर को या रिपेयर करके देते हो तो उसके लिए आप ज़्यादा पैसा मांग सकते हो। और मैं चाहता हूं कि इसी टाइप का प्रोडक्ट हमारे पास आए रिपेयरिंग होने के लिए और चालू करने के लिए, ताकि हमारे पास और भी ज़्यादा पैसा है। जो की बात कर रहा हूँ दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है कि ये कार का एक एमपी थ्री प्लेयर है। तो आज मैं इसको चालू करके दिखाऊंगा। अगर आपके पास भी इस टाइप का कोई भी एम पी थ्री प्लेयर का display है और उसको चालू करना चाहते हो तो उसका जो प्रोसेस होता है दोस्तों वो आपको स्टेप बाय स्टेप उसका कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा। और एक चीज़ देखिए कि इसके पीछे जो है आपको एक स्पीकर्स का भी एक जगह दिया गया है। इसका मतलब मुझे लग रहा है कि इसके अंदर स्पीकर्स भी इनबिल्ट है, जो कि छोटा सा स्पीकर होते हैं। तो हमें इसको खोलने के बाद ही सब कुछ के बारे में पता चलेगा। तो अगर आप इस यूनिक डिवाइस को कैसे चालू किया जाता है इसका प्रोसेस के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिएगा। और अगर रिपेयरिंग के रिलेटेड कोई भी टूल्स आप परचेस करना चाहते हो तो इस वीडियो के ऊपर जो व्यू प्रोडक्ट दिख रहा है आपको उसके ऊपर क्लिक करिए और अपने मर्जी से जो भी आप प्रोडक्ट या जो भी आप रिपेयरिंग का टूल्स खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। चलिए अब हम इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ।
ये है हमारा फुल एचडी मीडिया प्लेयर। तो इसको खोलने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक ओपनर की। उससे पहले आप दो तीन चीज़ें इसके अंदर देख लीजिए कि इसके पीछे जो आपको यहाँ पे एक स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, उसके साथ ही साथ इसका जो कंट्रोलर बोर्ड है दोस्तों, ये कंट्रोलर बोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है। इसके साथ ही साथ बगल में एक एसडी कार्ड लगाने का जगह दिया गया है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे एक सेंसर भी लगा हुआ है जो कि रिमोट का जो सिग्नल्स होते हैं उसको रिसीव करने के लिए यहाँ पे एक सेंसर भी दिया गया है। तो इसको हमें खोलने के बाद ही सब कुछ के बारे में पता चलेंगे। तो अभी मैं इसको ओपन कर लेता हूँ बहुत ही आसानी से और बहुत ही तेज़ी के साथ। ये रहा हमारा ओपनर। इस चीज़ को खोलने के लिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए हम इसको यहाँ से डालेंगे और जल्दी से इसको खोल देंगे। और खोलने का जो तरीका होता है दोस्तों वो लगभग सेम टू सेम ही होता है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने पड़ेंगे। ये देखिए खोल चुका है और खोलने के बाद आप यहाँ पे देखिए इसके ऊपर एक कांच का प्रोटेक्शन दिया गया है ताकि इसके अंदर जो इसका display है बहुत ही सेफली रहे। इसका क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है। उसके साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, यहाँ पे देखिए नीचे कुछ बटन्स दिया गया है जो कि टच स्क्रीन बटन है। इसको भी बहुत ही ध्यान से बनाया गया है। यहाँ पे देखिए सारे जो बटन्स है इस कांच के अंदर ही आपको ये देखने को मिलेंगे और जब भी आप कांच को प्रेस करोगे तो ये हमारे बटन्स काम करेंगे। तो अभी मैं इसको रखता हूँ साइड में और देखता हूँ कि इसके पीछे क्या क्या दिया हुआ है। तो जब भी मैं इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ खींचा और इसके अंदर देखिए छोटा सा एक स्पीकर लगा हुआ है जो कि आप लोगों को पता होगा कि पहले ज़माने में जो छोटा सा मोबाइल फ़ोन आते थे उसके अंदर इस टाइप का जो स्पीकर वो लगा होते थे। अभी देखिए हमें इस display को डिस्कनेक्ट करना है और display को डिस्कनेक्ट यानी कि बाहर निकालने के लिए सबसे पहले इसका एलवीडीएस कनेक्टर को मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पे देखिए ये लॉक करा हुआ है और इसको लॉक को ओपन करने के लिए ट्वीजर की मदद से थोड़ा सा ऊपर की तरह कर देंगे। यहाँ पे देखिए ये एलवीडीएस कनेक्टर अनलॉक हो चुका है और जैसे ही अनलॉक हुआ हमने इस पत्ते को बाहर निकालेंगे। उसके साथ ही साथ और एक कनेक्टर यहाँ पे दिया हुआ है, आप ध्यान से देखिए छोटा सा ये कनेक्टर दोस्तों यहाँ पे जो टच स्क्रीन बटन्स दिया गया है इस टच स्क्रीन बटन्स को काम कराने के लिए यहाँ पे एफएफसी केबल के जरिए इसके साथ कनेक्टेड करा हुआ है। तो इसको भी मैं अनलॉक कर लेता हूँ। अनलॉक हो चुका है और अब display को बाहर निकाल लेता हूँ। यहाँ पे देखिए हमारा display बाहर निकल आ चुका है। तो अब मैं इसको मेजरमेंट करके दिखा देता हूँ कि हमारा ये display है इसका साइज कितना है। यहाँ पे देखिए इसका display का जो साइज है आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा कि सेवन इंच का यह display है। आप लोगों को पता होगा कि display मेजरमेंट करने का जो टेक्निक और तरीका होता है ये कॉर्नर टू कॉर्नर होता है, तो इसलिए हमने कॉर्नर टू कॉर्नर इस स्केल को रखा। और यहाँ पे देखिए रखने के बाद यहाँ पे सेवन इंच का है display है, बहुत ही बढ़िया है। बहुत सारे जो टैब होते हैं उस टैब के अंदर भी इस टाइप का सेवन इंच का display लगे होते हैं। तो इस display को मैं रखता हूँ साइड में सेफली। उसके साथ ही साथ हम अब देखेंगे कि इसके अंदर का जो पार्ट्स लगे हुए हैं वो पार्ट्स किस टाइप का लगे हुए हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक छोटा सा कंट्रोलर दिया हुआ है। इस कंट्रोलर के जरिए ही हमारे इस display को और बाकी जो सारे फंक्शन है वो काम करेंगे। और थोड़ा सा साउंड प्राप्त करने के लिए यहाँ पे छोटा सा एक स्पीकर भी दिया गया है। तो मैं इस स्पीकर को डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमारे यहाँ पे एक छोटा सा स्क्रू लगा हुआ है, स्क्रू को मैं अनस्क्रू कर लूँगा।
इसको खोलने के बाद सीधा हम इस बोर्ड को बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए बहुत ही आसानी से हमारा बोर्ड निकाल आ चुका है और उसके साथ ही साथ यहाँ पे एक जो कनेक्टर दिया गया है दोस्तों, इस कनेक्टर को भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ ताकि हमें पता चले कि इसके अंदर का जो सारे कनेक्शन है वो किस टाइप से दिया हुआ है। तो अब हम थोड़ा सा इसको ध्यान से देखेंगे। अगर हम इसको चालू करेंगे, क्योंकि कस्टमर ने मेरे को बोला है कि इस डिवाइस को सिर्फ उसको ऑन करके चाहिए, ना ही इसका रिपेयरिंग की ज़रूरत है, ना ही इसका कोई चीज़ बदलने की ज़रूरत है। और ये बात उसने किस लिए बताया है कस्टमर ने, ये भी आप देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जैक दिया गया है और इस टाइप का कनेक्टर वाला जैक आपको बाहर से मार्केट से कहीं से भी नहीं देखने को मिलेंगे, खरीदने से भी नहीं मिलेगा। इसलिए हमारे पास एक ही रास्ता बच रहा है कि इसके अंदर का जो वायर्स है उसका कनेक्शन सही से हमें करना है। तो इसके लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कनेक्टर के पीछे कुछ चीज़ें लिखी हुई है। यहाँ पे सबसे पहले ए पी आर लिखा हुआ है, उसके बाद ground, A P L twelve volt, A C C ground, A V on ground, A V two ground, C B B out. तो अब हमें सबसे पहले तो इसके अंदर 12 वोल्ट हमें देकर देखना है और हमें देखना है कि इसका जो display है, इस display पर कुछ भी हमें ग्राफिक्स बनते हुए देखने को मिल रहा है कि नहीं। तो इस चीज़ को करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए इस साइड से एक दो तीन चार नंबर जो पिन है, उस चार नंबर पिन के साथ हम 12 वोल्ट पॉजिटिव पावर सप्लाई देंगे और उसके साथ ही साथ छः नंबर जो पिन है उस छः नंबर पिन के साथ हम ग्राउंड का कनेक्शन करेंगे। जल्दी से मैं इन दोनों कनेक्शन को कर लेता हूँ। इन दोनों कनेक्शन को करने के लिए मैं इन दोनों वायर्स को इस्तेमाल करने वाला हूँ। ये जो ग्रीन वाला वायर है इसको मैं नेगेटिव के लिए इस्तेमाल करूंगा, ये जो वाइट वाला वायर है इसको मैं पॉजिटिव पावर सप्लाई के लिए इस्तेमाल करूंगा। दोनों का कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है, आपको साफ साफ यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। हमने इस वाइट वाले वायर को 12 वोल्ट के साथ जोड़ा हूँ और इस ब्लू वाले वायर को हमने ग्राउंड के साथ जोड़ा हूँ। तो अब मैं इसको कंटिन्यूटी चेक कर लूँगा ताकि हमें और भी यकीन हो जाए कि हमारा ये जो कनेक्शन है आपस में जुड़ा हुआ तो नहीं है, नहीं तो हमारा ये बोर्ड ख़राब हो सकते। इसलिए मैं मल्टीमीटर को रखूँगा कंटिन्यूटी रेंज पर, और कंटिन्यूटी रेंज पर रखने के बाद आप यहाँ पे देखिए, चलिए अब मैं इसको टेस्ट कर लेता हूँ। 12 वोल्ट और जो ग्राउंड है इसके साथ कोई भी कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि ये शॉर्ट नहीं हुआ है। तो अब हमें आपस का जो दो कनेक्टर है, मतलब बगल का दो, इन दोनों को मैं टेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए कोई भी कनेक्टर कनेक्टिविटी नहीं है। इसके बाद इन दोनों के अंदर कोई भी कनेक्टिविटी नहीं है। तो हमारा ये कनेक्शन बिल्कुल सक्सेसफुली हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, अगला स्टेप के अंदर ये जो display है इस display को इसके साथ हम कनेक्शन करेंगे। तो इसके लिए हमारा एल बी डी एस जो कनेक्टर है, इस एल बी डी एस कनेक्टर के साथ बहुत ही ध्यानपूर्वक हम इस एल बी डी एस कनेक्टर को लगाएंगे पैनल का।
ये हमारा एल कनेक्शन हो चुका है। अब इसका जो बटन है उस बटन का भी कनेक्शन मैं कर देता हूँ ताकि हमें इसको ऑपरेट करने में आसानी हो जाए। दोनों कनेक्शन हो चुका है। तो आप बारी आते हैं इसके अंदर हमें पावर सप्लाई देने के लिए, और पावर सप्लाई हम 12 वोल्ट इसके अंदर देंगे। और उससे पहले हम एक सेफ्टी के लिए एक काम करेंगे। यहाँ पे देखिए पीछे जो हमने दो वायर को जोड़ा हूँ, ये दोनों वायर इस बॉडी के साथ टच होने का जो बहुत ही खतरा रहता है, इसलिए मैं इसके अंदर कुछ चीज़ें यहाँ पे दे देता हूँ ताकि आपस में ये शॉर्ट ना हो जाए। अब मैं इसके अंदर 12 वोल्ट पावर सप्लाई इंजेक्ट करता हूँ। मैंने आपको बताया हूँ कि ये वाला जो वायर है, ये वाला वायर हमारा इस्तेमाल होंगे नेगेटिव के लिए, यानी कि ग्राउंड। तो हम इसके साथ ग्राउंड कनेक्शन कर देता हूँ। और उसके बाद हमारा ये वाला जो वायर होंगे ये हमारा पॉजिटिव के लिए होंगे, इसके साथ पॉजिटिव कनेक्ट कर देता हूँ। जैसे ही हमने कनेक्ट करा, कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देखिए ये display पर ग्राफिक्स आ चुका है और यहाँ पे लोगो भी आ चुका है। या हमारा ये जो काम है मुझे लगता है कि सक्सेसफुल हो चुका है। हमने इसको ऑन कर दिया हूँ क्योंकि कस्टमर ने मेरे को बस यही चीज़ बताया था कि किसी भी करके इस डिवाइस को हमें ऑन करके दीजिए, हम इसके अकॉर्डिंग पैसा दे देंगे। तो इस टाइप का काम करने में बहुत ही मज़ा तो आती है, मान लो भी बहुत ज़्यादा आती है। तो अब चलिए हम काम करके देखेंगे, यहाँ पर टच करके देखेंगे। देखिए यहाँ पे एक बर्जर भी लगा हुआ है, जब मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ तो बीप का साउंड आ रहा है टिक टिक करके। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दोस्तों आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, क्योंकि इस display के ऊपर जो कांच लगा हुआ होता है उसके ऊपर एक चीज़ लिखा हुआ है कि ये हमारा म्यूजिक सिस्टम में एम पी फाइव में चलती है, इसके अंदर ब्लूटूथ भी है। और जब भी किसी चीज़ के ऊपर एम पी फाइव लिखा होता है इसका मतलब इसके अंदर वीडियो भी चलेगा। तो मैं अपना जो वीडियो है हमने रिकॉर्ड करके रखा था उसी वीडियो को इसके अंदर चला के दिखा देता हूँ। उससे पहले ये रहा दोस्तों हमारा मेमोरी कार्ड जिसके अंदर अपना वीडियो डाला हुआ है। तो जल्दी से मैं इसको लगाता हूँ इस डिवाइस के साथ, एम पी थ्री प्लेयर के साथ, और देखता हूँ कि इसके अंदर हमारा वीडियो चालू होता है या नहीं। यूएसबी प्लग्ड इन, और देखिए यूएसबी को लगाने के तुरंत बाद ही हमारे यहाँ पे फाइल फॉर्मेट नॉट सपोर्टेड दिखा रहा है। इसका मतलब हमने इसके अंदर जो वीडियो डाला हूँ उसका फॉर्मेट बहुत ही ज़्यादा है और ये लोड नहीं ले पा रहा है। यहाँ पे दो वीडियो डाला हुआ है। तो अब मैं क्या करता हूँ कि इसके अंदर एक छोटा सा वीडियो डालता हूँ। छोटा सा मतलब ये नहीं है दोस्तों कि उसका लेंथ छोटा हो, इसका जो क्वालिटी है हमने इसके अंदर फोर के वीडियो डाल के रखा हूँ और हज़ार अस्सी ए वाला रेजुलेशन वाला इसके अंदर वीडियो डाल के रखा हूँ, तो वो सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। तो मैं इसको सेवन ट्वेंटी यानी कि जो एच डी रेजुलेशन होता है सेवन ट्वेंटी पी वो वाला वीडियो मैं इसके अंदर डालता हूँ।
তাহলে এতে যেগুলো download করা হয় আছে ওগুলো করতে হবে।
चलिए इसके अंदर भी कुछ वीडियोस है, मैं इसको इंसर्ट करके देखता हूँ।
यहाँ पे देखिए वीडियो चालू हो चुका है। देखिए दोस्तों, इतना छोटा सा स्क्रीन होने के बावजूद भी इसके अंदर जो पिक्चर क्वालिटी है बहुत ही ज़बरदस्त आपको देखने को मिल रहा है। मैं सब कुछ जो लाइट्स है वो लाइट्स वगैरह मैं बंद कर देता हूँ और आप यहाँ पे देखिए पिक्चर क्वालिटी अभी आपके जो display पर वैसा नहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन इसके अंदर पिक्चर भी बहुत ही ज़बरदस्त हमें देखने को मिल रहा है। और मैंने इसके अंदर से जो स्पीकर से मैं उस स्पीकर को मैंने खोल दिया हूँ, क्योंकि ये जो गाना है दोस्तों, इस टाइप का गाना जितने भी वीडियोज़ के अंदर मैं डालता हूँ सारे के अंदर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाती है, इसलिए मैं आप लोगों को आवाज़ नहीं सुना पा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। अगर आपको इस डिवाइस का या इस एम पी थ्री प्लेयर का या इस वीडियो प्लेयर का आप साउंड सुनना चाहते हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पर जाके फॉलो कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाके जरूर फॉलो करिएगा। मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इसका जो आवाज़ है उस आवाज़ को रिकॉर्ड करके एक रील्स डाल दूंगा, ताकि आप लोगों को सुनने को मिले, देखने को मिले और पता चले कि इस वीडियो प्लेयर का आवाज़ कितना ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है। और दोस्तों और एक चीज़ बताऊंगा कि इतना छोटा सा स्पीकर से आपको कितना ही आवाज़ सुनने को मिलेंगे, तो आप इसके साथ जो है होम थिएटर्स लगा के आप अपने घर पे छोटा सा स्क्रीन का एक टीवी बना सकते हो। इसके अंदर एवी इनपुट का भी ऑप्शन दिया गया है और उसके साथ ही साथ आप इसके अंदर यूएसबी लगा के भी वीडियो सॉन्ग्स वगैरह चला सकते हो।
तो देखा दोस्तों कितने आसानी से हमने इस डिवाइस को ओपन करके हमने चालू करके दिखाया है। बहुत ही सिंपल सा फंडा होता है। जब भी आप कोई भी नया डिवाइस, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को खोलोगे तो खोलते समय ही आपको पता चल जाएगा कि इस टाइप का डिवाइस के अंदर क्या हो सकती है, और आपको देखते ही पता चल जाएंगे कि इस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर क्या-क्या हो सकते थे या हो सकते हैं। रियली दोस्तों मुझे इस डिवाइस को चालू करने में बहुत ही मज़ा आया, क्योंकि मुझे जब मैंने इसको खोला नहीं था तब से ही मुझे बहुत ही एक्साइटेड हुआ था कि इसके अंदर मुझे देखना है, रिपेयर तो छोड़िए, इसको चालू करना तो छोड़िए, मुझे देखना है कि इस डिवाइस के अंदर क्या है, ताकि हमारा जो नॉलेज है और भी ज़्यादा हो सके। तो इसको खोलने के बाद मुझे देखा तो कुछ भी नहीं है, एक display, एक कंट्रोलर बोर्ड और एक स्पीकर के अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है। और इस डिवाइस के अंदर एक चीज़ जानने को आप लोगों को अच्छे से मिला है कि इसके अंदर जो कनेक्टर दिया रहता है या कनेक्टर था, उस कनेक्टर के अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ है उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करके आप जान सकते हो कि अगर किसी भी कनेक्टर के अंदर कोई भी चीज़ लिखा हो तो उसका मतलब क्या होता है। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको ये जो वीडियो है बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस और भी आगे आने वालों में अगर देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब करके जुड़े ही रहेगा। और अगर आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे आप कमेंट करके बताइएगा, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जल्दी ही करूंगा और हो सके तो कि आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो भी बना के आपके सामने पेश करूंगा। और इस टाइप का यूनिक वीडियो आपको हमारे चैनल पर ही देखने को मिलेंगे, ये मैं दावा से कह सकता हूँ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.